हेलो फ्रेंड्स, pammikirasoi में आप सबका स्वागत है। चलिए आज हम बनाते हैं momos. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही आसान तरीके से बनता है और इसके साथ हम बनाएंगे रेड चटनी। तो चलिए इसे बनाते हैं। ये मैंने ले लिया है एक बर्तन, इसमें मैं ये टमाटर ले लूँगी चटनी के लिए और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा ऐसे करके ऊपर से कट लगा देंगे जो छिलका उतारने में आसान होगा। तो मैंने ले लिया है चार टमाटर और डाल दूँगी ये तीखी वाली मिर्ची है तो चार पांच इसमें मैं ये लाल मिर्च डाल दूँगी और ये दो इंच अदरक का टुकड़ा और ये आठ से दस कलियाँ लहसुन की। और इसमें हम डाल देंगे अब आधा ग्लास पानी, जिससे कि ये अच्छे से टमाटर पक जाए। और हम इसे ढक के और मीडियम फ्लेम पे गैस पे इसे पाँच मिनट हम ऐसे बॉईल कर लेंगे। तब तक हम जो है ना इसका जो स्टफिंग है momos का उसे तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने कद्दूकस करके ले लिया पत्ता गोभी, ये गाजर, आप अपने हिसाब से जितना आपको रखना है ले लीजिए। ये मैंने ले लिया है दो हरी मिर्च और ये अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने अदरक घिस लिया है और ये लहसुन भी कद्दूकस कर लिया है और ये कद्दूकस किया हुआ प्याज। अब हम इन सब चीज़ों को ऐसे ही और इसमें हम डाल देंगे ये वन टेबल स्पून डाल देंगे इसमें चीनी और इसमें हम डाल देंगे नमक। अपने स्वाद अनुसार आप नमक डालिए। नमक थोड़ा सा मैं ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि फिर इसका पानी निकलेगा। और ये काली मिर्च इसे कूट के इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास काली मिर्च पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। देखिए अब हम इसे ऐसे ही मिला लेंगे अच्छे से और ऐसे मिला के हम इसे दस मिनट के लिए रख देंगे। तो इससे होगा क्या, इसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा पत्ता गोभी का वो सारा निकल जाएगा। तो देखिए ऐसे हमने इसे मिला लिया है। अब हम इसे ढक के और दस मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम जो है ना momos जो बनाएंगे ना उसका हम आटा तैयार करते हैं। तो ये मैंने ले लिया है मैदा। मैदा हम ले लेंगे दो कटोरी और इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक आप अपने हिसाब से डालिए और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब बाकी इसमें हम ऑयल नहीं डालेंगे, ऐसे ही हम इसे ठंडा पानी से इसका आटा तैयार कर लेंगे। तो देखिए ऐसे हमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के मिलाते हुए इसका आटा गूंथ लेना है। और आटा ना ज़्यादा गीला हो ना ज़्यादा टाइट हो, अच्छे से देखिए इतना सॉफ्ट आटा गूंथ के मैंने तैयार कर लिया। अब हम इसे ढक के दस मिनट इसे भी रख देंगे। तब तक हमारा टमाटर जो है वो उबल गया है।
देखिए, ये टमाटर उबल गया, हम इसका छिलका निकाल लेंगे। और मेरे पास जो कश्मीरी लाल मिर्च साबुत वाली नहीं थी तो मैं इसमें कश्मीरी मिर्च का पाउडर डालूँगी। अगर आपके पास लाल मिर्च है खड़े वाले तो आप वो डाल सकते हैं इसमें। और ये देखिए, ये जो <clears throat> उबला हुआ है ना, अदरक, लहसुन, मिर्ची और ये टमाटर, हम इसे भी डाल के मिक्सी में और अच्छे से इसका चटनी तैयार करेंगे। ये देखिए, मिक्सी में हम इसे पीस लेंगे। ये कढ़ाई में मैंने ले लिया है रिफाइंड ऑयल है और टू टीस्पून में डाल दूँगी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप डालेंगे इसमें अगर खड़ी वाली मिर्ची तो फिर आप ये पाउडर मत डालिए। और ये डाल दूँगी मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसे चलाते हुए ऐसे करके पका लेंगे। देखिए कितना अच्छा चटनी का कलर आया है ना। ऐसे हमारा चटनी बनके तैयार हो गया। अब हम चलिए इसका जो है स्टफिंग तैयार करते हैं। तो ये जो पत्ता गोभी है, <clears throat> इसे मैं किसी कॉटन वाले कपड़े पे निकाल के अब इसका पानी निचोड़ लूँगी। तो आप ऐसे ही करके जो है ना इसका नहीं तो होता क्या है ना, जैसे हम इसका पानी, एक्स्ट्रा पानी अगर नहीं निकालेंगे तो वो फिर जो है momos हमारा फटने लगता है। देखिए सारा पानी निकाल के अब वो पानी आप किसी भी चीज़ में आटा गूंदने में या उसका सूप बना लीजिए, किसी चीज़ में आप यूज कर लीजिए, पानी बहुत ही अच्छा होता है। ये देखिए हमारा जो है स्टफिंग अच्छे से तैयार है। और इसमें अब हम ऊपर से कुछ भी नहीं डालेंगे क्योंकि सारा चीज़ हमने पहले ही इसमें मिला दिया था। अब हम इसका जो है ना आटे को अच्छे से मिला के अब हम इसका जो है एकदम छोटा छोटा सा पूड़ी बेल लेंगे। ये देखिए ऐसे हम हाथों से अच्छे से मसल के आटे को मिला लेंगे और एकदम पतला पतला सा छोटा छोटा सा इसका हमें पूड़ी बनाना है। और ज़्यादा मोटा हमें नहीं करना क्योंकि जब हम momos को बनाएंगे ना, जितना पतला रहेगा उसका वो पूड़ी उतना ही अच्छा वो ट्रांसपेरेंट होके दिखेगा। ये देखिए ऐसे करके हम इसका छोटा छोटा सा पूड़ी बेल लेंगे। आप एक बार बनाइए अपने हाथों से, ये मार्केट से ज़्यादा टेस्टी भी लगेगा खाने में और बनाना भी बहुत ही आसान हो जाता है। ये देखिए ऐसे करके हम इसमें जो है ऐसे आप स्टफिंग अगर ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप कम करके भी डालिए या ऐसे पूरा अच्छे से एक चम्मच भर के भी डालिए। और ऐसे हमें ना एक साइड से इसका ये प्लेट बना के ऐसे करके दबाते हुए, ये देखिए हमने आधा इसे ऐसे फोल्ड कर लिया है और बीच से हम इसे दबा देंगे। ऐसे करके ही हम सारे momos को तैयार कर लेंगे। ये देखिए ऐसे कर करके हम बना लेंगे। <clears throat> ऐसे ही बनाना बहुत ही आसान होता है और अपने हाथ से जब बना के खाएंगे ना तो उसका स्वाद भी और कुछ ज़्यादा ही आता है। ये देखिए, ऐसे करके हम सारे momos तैयार कर लेंगे। ऐसे करके हम बनाते रहेंगे। और ये मैंने एक जाली वाली थाली ले ली, मेरे पास स्टीमर नहीं है। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसमें हम सारे momos को सेट कर देंगे। ऐसे करके हमने सारे momos को इसमें डाल दिए हैं। अब देखिए, मैंने गैस पे एक पतीले में पानी पहले से ही गर्म करके रखा था, उस पर हम ये इस थाली को सेट कर देंगे और इसे हम ऐसे ढक्कन डाल के और हमें तब तक पकाना है जब तक कि हमारा momos अच्छे से एकदम ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे। देखिए कितने अच्छे से दिखने लगा है ना। तो ये हमने जो एक बार momos डाला था वो बनके तैयार है। मेरी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को।